Hi, this is N H Green from Green English. आज हम कम से बनने वाले कुछ PHRASAL VERB को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इस लिस्ट में पहला PHRASAL VERB है COME ABOUT, जिसका अर्थ होता है होना, टू टेक प्लेस। एग्जाम्पल देखते हैं। It came about all of sudden, यह अचानक से हो गया। Sometimes it is hard to tell how a quarrel comes about. कभी-कभी यह बताना मुश्किल है कैसे एक झगड़ा शुरू हो जाता है। हमारे लिस्ट में दूसरा PHRASAL VERB जो है वह है COME ACROSS, जिसका अर्थ होता है अचानक से मिल जाना, टू, टू फाइंड और मीट बाय चांस। एग्जाम्पल देखते हैं। I came across George last week. अंतिम सप्ताह अचानक से मेरी मुलाकात जॉर्ज से हुई। Yesterday I came across some of old letters of yours. कल संयोगवश मुझे तुम्हारे कुछ पुराने पत्र मिले। COME ACROSS का अर्थ एक दूसरा अर्थ भी होता है जो to be understand, to be understood, यानी समझना, समझ में आ जाना। इसका एग्जाम्पल देखते हैं। He spoke for a long time but his meaning didn't come across. वो बहुत लंबे समय तक बोला लेकिन उसका अर्थ जो है समझ नहीं आया। इस लिस्ट में तीसरा PHRASAL VERB जो है वह है COME AT, पहुंचना, टू रीच। इसका एग्जाम्पल देखते हैं। It is difficult to come at conclusion. निष्कर्ष पे पहुंचना कठिन है। We came at the truth at last. अंत में हम सच्चाई तक पहुंचे। इस लिस्ट में अगला PHRASAL VERB COME BY, जिसका अर्थ होता है मिलना, to get, to acquire. How did you come by this new car? तुम्हें यह नई कार कैसे मिली? Money easily come by is often easily spent. जो पैसा आसानी से मिले वह प्रायः आसानी से खर्च हो जाता है। Next phrasal verb come down, to fall, गिरना, lowering in status. The price of onion is not coming down. प्याज की कीमत नीचे नहीं जा रही है, नहीं गिर रही है, कम नहीं हो रही है। अगला PHRASAL VERB come off, to belong, होना, to result of something.
He comes of respectable family, वह रेस्पेक्टेबल फैमिली से आता है। I don't think that any good will come of all this, मैं यह नहीं सोचता हूं कि कुछ अच्छा इन सबसे आएगा, इन सबसे कुछ अच्छा होगा। अगला PHRASAL VERB है COME OFF, जिसका अर्थ है अलग हो जाना, to become disconnected. A button has come off my coat, एक बटन मेरे कोट से अलग हो गया है। इसका दूसरा अर्थ होता है होना, to take place. My brother's marriage comes off tomorrow, मेरे भाई की शादी कल होगी। अगला PHRASAL VERB है COME OUT, जिसका अर्थ है प्रकाशित होना, to be published.
My book has been come out.
मेरी किताब प्रकाशित हो चुकी है। COME OUT का दूसरा जो अर्थ होता है वो निकलना, बाहर निकलना, टू अपीयर। एग्जाम्पल में अगर हम देखें, इट इज़ गेटिंग डार्क, अंधेरा हो रहा है, and the star, stars are coming out, और तारे जो हैं बाहर निकल रहे हैं। आ, उम्मीद करता हूँ यह वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगले वीडियो में फिर, आ, मैं नए PHRASAL VERB के साथ, आ, आऊँगा। Thanks for watching.